नमस्कार दोस्तों, हमारा Satya Dharma यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। Deepak ke upay नौकरी व्यापार में तरक्की के लिए देखें आजमाकर। देवी देवताओं की पूजा अर्चना के लिए दीपक जलाया जाता है। दीपक जलाकर ईश्वर का गुणगान करते हैं और प्रार्थना करते हैं। jyotish शास्त्र में जीवन के सभी कष्टों से मुक्ति के लिए दीपक के कुछ उपाय बताए गए हैं। इन उपायों के करने से परिवार में सुख शांति बनी रहती है और आर्थिक समृद्धि होती है। आइए जानते हैं दीपक के इन उपायों के बारे में। शास्त्रों में बताया गया है कि हर दिन दीपक जलाने से देवी देवताओं का आशीर्वाद मिलता है और घर में प्रगति व समृद्धि आती है। साथ ही दीपक की ऊर्जा से चारों तरफ सकारात्मक ऊर्जा का संचार बना रहता है। दीपक से आरती करने पर ईश्वर का गुणगान करते हैं और अपने किए पापों की क्षमा मांगते हैं। jyotish शास्त्र में हर रोज दीपक जलाने का महत्व बताते हुए कुछ उपाय भी बताए गए हैं। इन उपायों के करने से जीवन के सभी कष्ट दूर होते हैं और नौकरी व व्यापार में अच्छी उन्नति होती है। साथ ही ये उपाय घर पर आने वाले सभी संकट को दूर करते हैं और सौभाग्य में वृद्धि करते हैं। आइए जानते हैं दीपक के इन आसान उपायों के बारे में। दीपक के इस उपाय से दूर होता है राहु केतु का दोष। राहु केतु के दोष से मुक्ति के लिए घर में सुबह शाम अलसी के तेल का दीपक जलाना बहुत शुभ माना जाता है। ऐसा करने से कुंडली में राहु केतु का दोष दूर होता है और जीवन में सकारात्मक ऊर्जा का संचार बना रहता है। साथ ही शनिवार को शनि मंदिर में सरसों के तेल का दीपक जलाने से शनि प्रकोप से मुक्ति मिलती है और शनिदेव का आशीर्वाद प्राप्त होता है। घर की बरकत के लिए जलाए ऐसा दीपक धन संबंधित समस्याओं से मुक्ति के लिए माता लक्ष्मी के सामने हर रोज सात मुखी यानी सात बत्तियों वाला दीपक जलाना शुभ माना जाता है। ऐसा करने से मां लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होता है और अटका हुआ धन भी प्राप्त होता है। वहीं बुद्धि व ज्ञान में वृद्धि के लिए हर रोज माता सरस्वती के सामने दो बत्तियों वाला दीपक जलाना चाहिए। वहीं गणेश जी के सामने तीन मुखी दीपक जलाने से घर में बरकत आती है और घर के बच्चों की बुद्धि का विकास होता है। उन्नति के लिए यहाँ जलाए दीपक आरोग्य व धन वृद्धि के लिए किचन में जहाँ आप पानी रखते हो वहाँ पर घी का दीपक जलाना चाहिए। ऐसा करने से बुरी शक्तियों से मुक्ति मिलती है और नौकरी व व्यापार में अच्छी उन्नति होती है।
साथ ही रोज शाम को दरवाजे के दोनों ओर तेल या घी का दीपक जलाने से परिवार में सुख समृद्धि बढ़ती है और आपसी सदस्यों में प्रेम बना रहता है। कर्ज मुक्ति के लिए यहाँ जलाए हर रोज दीपक। कर्ज से मुक्ति के लिए घर में हर रोज तेल का दीपक जलाना चाहिए और ईश्वर से प्रार्थना करनी चाहिए। इसके बाद सायंकाल के समय पीपल के वृक्ष के नीचे घी का दीपक जलाएं। ऐसा करने से धीरे धीरे कर्ज से मुक्ति मिलती है और नौकरी व व्यापार में उन्नति के योग बनते हैं। सुख शांति के लिए इनके सामने जलाए दीपक परिवार में सुख शांति और समृद्धि के लिए हर रोज बाल गोपाल के सामने और गुरुवार को भगवान विष्णु और केले के वृक्ष के नीचे घी का दीपक जलाना चाहिए। इसके बाद 108 बार ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जप करना चाहिए। ऐसा करने से घर में सकारात्मक ऊर्जा बनी रहती है और धीरे धीरे सभी कष्ट दूर होते हैं। शत्रुओं से मुक्ति के लिए करें दीपक का यह उपाय। अनजान डर और शत्रुओं से रक्षा करने के लिए हर सोमवार और शनिवार को भगवान भैरव के मंदिर में सरसों के तेल का दीपक जलाना चाहिए। ऐसा करने से आपके सभी डर दूर होते हैं और आसपास सुरक्षा कवच बन जाता है। वहीं मान सम्मान में वृद्धि के लिए हर रोज सुबह सूर्य देव को जल का अर्घ्य दें और फिर देसी घी का दीपक जलाकर सूर्य भगवान की आरती करें।